नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। आज की INSIDE STORY में सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि क्या कांग्रेस के भीतर अभी और भगदड़ मचना बाकी है और यह भगदड़ कांग्रेस पार्टी के भीतर जल्द ही मचेगी। दरअसल ये सवाल क्यों उठ रहा है? देखिए, एक तरफ बीजेपी ने कई सीटों पर लोकसभा कैंडिडेट्स फाइनल कर लिए हैं और कभी भी इन प्रत्याशियों के नामों का ऐलान, इन उम्मीदवारों के नामों का ऐलान बीजेपी कर सकती है। राजस्थान की 25 में से 15 लोकसभा सीटों पर भी बीजेपी ने मंथन पूरा कर लिया है, संभावित नाम भी बाहर आ चुके हैं। कई ऐसे सिटिंग एमपीज हैं जिनको टिकट रिपीट किया जा रहा है और कई सीटों पर टिकट में फेरबदल करने के मूड में पार्टी है और इन संभावित नामों पर, इन 15 सीटों पर संभावित उम्मीदवारों पर पूरी रिपोर्ट हम आपको दिखा चुके हैं। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस में देखिए, जो सवाल है कि क्या भगदड़ अभी मचने वाली है, यह सवाल क्यों उठ रहा है? क्योंकि कुछ संकेत इसी तरह के दिखते नजर आ रहे हैं। बीजेपी भी पलक पावड़े बिछाकर इंतजार में है। अब देखिए, जैसे मैंने पहले कहा कि बीजेपी में प्रत्याशियों पर मंथन हो चुका है, लेकिन अभी कोई लिस्ट जारी नहीं की गई। अगर राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो क्या बीजेपी भी इंतजार कर रही है कि कांग्रेस के वो महत्वाकांक्षी नेता जिनको आने वाले समय में बीजेपी से महत्वाकांक्षाएं हैं, क्या वो बीजेपी के पाले में आकर खड़े होंगे? और कैंडिडेट्स का ऐलान करने से पहले वो नेता अगर बीजेपी में आ जाए तो बीजेपी के लिए बेहतर होगा। क्या बीजेपी इस स्थिति को भांपकर चल रही है? क्योंकि एक बार अगर टिकट जो है वो फाइनल कर दिए गए, उसके बाद अपनी अपनी पॉलिटिक्स के आधार पर अपनी अपनी सियासत को समेटते नेता नजर आएंगे। फिर कहीं ना कहीं अगर अपना नाम कटता हुआ दिखाई देता है और अपनों के नाम कटते हुए दिखाई देते हैं तो कहीं ना कहीं वो आयाराम गयाराम वाली पॉलिटिक्स धीमी पड़ जाएगी। तो क्या वाकई बीजेपी अभी इस इंतजार में है कि कुछ ही समय के भीतर अगर कांग्रेस पार्टी के भीतर से नेताओं की जो फौज है वो बीजेपी के भीतर जाने वाली है क्या? इसका संकेत और इशारा इस बात से भी है क्योंकि आपको याद होगा महेंद्रजीत सिंह मालवीय जो हाल ही में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए हैं, उन्होंने इस बात को कई बार कई मोर्चों पर, कई मंचों पर कहा है कि उनके साथ कई बड़े नेता और कार्यकर्ता भी बीजेपी का दामन थामेंगे। और महेंद्रजीत सिंह मालवीय भी लगातार इस कोशिश में हैं कि कई नेताओं को बीजेपी ज्वाइन कराकर अपने सियासी ताकत के टेस्ट में वो पास हो जाएं। और जाहिर तौर पर कई और बाकी नेता भी हैं जिनकी महत्वाकांक्षाएं हैं, अपेक्षाएं हैं इन लोकसभा चुनावों को लेकर, वो भी कहीं ना कहीं इंतजार में हैं कि एक अपॉर्चुनिटी, एक मौका अगर मिल सकता है तो कहीं ना कहीं वो अगर कांग्रेस में नहीं मिलता तो बीजेपी में मिल सकता है। अब उसी अपॉर्चुनिटी को भांपते हुए ये हलचल कांग्रेस पार्टी में तेज हो सकती है। और इसको हम क्यों कह रहे हैं, ये महज कोई अंदाजा नहीं है। आज खुद पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot ने इस बात का इशारा दे दिया। दरअसल आज पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot ने सरकार बनने के छिहत्तर दिन बाद सीएम आवास छोड़ दिया है। अब वो अपने नए आवास उनचास सिविल लाइंस में आ चुके हैं, जो कि ठीक वसुंधरा राजे के आवास तेरह सिविल लाइंस के जस्ट सामने है। चूंकि मलमास चल रहा था और, और कई अन्य कारणों की वजह से अभी तक जो सीएम है वो अपने स्थायी आवास में शिफ्ट नहीं हो पाए थे। मलमास खत्म हो चुका है, गहलोत साहब भी उनचास सिविल लाइंस में शिफ्ट हो गए हैं, तो अब मुख्यमंत्री को भी अपना स्थायी आवास आठ सिविल लाइंस मिल जाएगा। लेकिन उनचास सिविल लाइंस में शिफ्ट होते ही पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot ने वार करने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि देखिए, पर्ची की सरकार राजस्थान में चल रही है और चीफ सेक्रेटरी ये सरकार चला रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी सुधांशु पंत को पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot ने डिफैक्टो सीएम बता दिया है। अब देखिए, बड़ा आरोप एक तरीके से भजनलाल, मुख्यमंत्री भजनलाल पर लगा दिया, बीजेपी पर लगा दिया है। इसके साथ ही उन्होंने यह चेतावनी भी दे दी, यह संकेत भी दे दिया कि जिन नेताओं को पार्टी छोड़कर जाना है वो अभी चले जाएं। यानी जिस बात का जिक्र हम कर रहे हैं, जो बात हम आप तक पहुंचा रहे हैं, वो खुद पुख्ता कर दी है पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot ने। यानी ashok gehlot भी जानते हैं कि कई ऐसे नेता हैं जो बीजेपी के भीतर अपॉर्चुनिटी अभी तलाश रहे हैं कि लोकसभा चुनावों में कहीं ना कहीं उनको या उनके अपनों को बेहतर मौका मिल जाए। अब ऐसे कई कई नेता हैं। देखिए, अभी महेंद्रजीत सिंह मालवीय हाल ही में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की है। इसके अलावा रिछपाल मिर्धा साहब भी बीजेपी में जा सकते हैं, इसको लेकर चर्चाएं चल रही थी। और मिर्धा परिवार को लेकर कितनी एक्टिव बीजेपी है इस परिवार को साधने के लिए आप समझ सकते हैं, क्योंकि जाट वोट बैंक और किसान वोट बैंक में मिर्धा परिवार का किस तरह का एक यूं कहें तो होल्ड है, एक पकड़ है।
नाथूराम मिर्धा साहब को लेकर जिस तरह की इज्जत और मिर्धा परिवार को लेकर जिस तरह की इज्जत इस वोट बैंक के भीतर रही है, बीजेपी अच्छी तरीके से जानती है कि मिर्धा परिवार को अगर साध लिया जाए तो इस वोट बैंक पे अपनी पकड़ जो है वो बनाई जा सकती है। ज्योति मिर्धा हाल ही में बीजेपी में शामिल होकर उन्होंने विधानसभा चुनाव लड़ा। अब रिचपाल मिर्धा साहब को साधने की कोशिश की जा रही है। आपको याद होगा, देखिए बीजेपी के लिए कहा जा रहा है पलक पावड़े और रेड कारपेट कांग्रेस से आने वाले नेताओं के लिए बीजेपी बिछा रही है, क्योंकि बीजेपी के लिए कहा जाता है बीजेपी हर वक्त चुनावी मोड में रहती है और हर एक ऐसे नेता को जोड़ना चाहती है जिनके साथ एक भी वोट जुड़ा हो। एक तरीके से कहें तो 2014 के बाद से चुनावी मशीन में बीजेपी तब्दील हो गई है और कहीं ना कहीं अपने हर एक कड़ी कांटे को इस तरीके से कस लेना चाहती है कि चुनावी टेस्ट में बीजेपी फेल ना करे। और इसी क्रम में देखिए एक एक करके जो नेता आ रहे हैं, चाहे किसान वोट बैंक के लिए मिर्धा परिवार, जाट वोट बैंक के लिए मिर्धा परिवार को साधने की बात हो, इसके अलावा आदिवासी वर्ग को साधने के लिए महेंद्रजीत सिंह मालवीय और इससे पहले चुन्नीलाल गरसिया साहब को राज्यसभा का टिकट दिया गया, उनको राज्यसभा भेजा गया ताकि आदिवासी वोट बैंक पर भी पकड़ बनाई जा सके। और अभी ऐसे कई दाव जो हैं बीजेपी को चल रहे हैं, लेकिन इंतजार अभी सबसे ज्यादा कांग्रेस से बागी होकर बीजेपी में शामिल होने वाले नेताओं का है, उनका इंतजार है। और ये बात अच्छी तरीके से पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot भी जानते हैं, इसीलिए वो चेतावनी दे रहे हैं, इसीलिए कह रहे हैं कि जिनको जाना है अभी चले जाइए। यानी देखिए ये भगदड़ वाली सिचुएशन तो आने वाले समय में कांग्रेस के भीतर आपको दिखाई दे सकती है। अब ये भगदड़ टिकटों के अनाउंसमेंट, बीजेपी में टिकटों के अनाउंसमेंट के पहले होगी या फिर बाद तक इस तरह की भगदड़ कांग्रेस में चलती रहेगी, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन मैंने जैसा जिक्र किया, बीजेपी के लिए भी बेहद जरूरी है। बीजेपी इस बार 25 सीटों पर जीत की हैट्रिक राजस्थान में लगाने का मन बना रही है, मूड बना रही है और इसी क्रम में अपने तमाम नट बोल्ट कसती नजर आ रही है, चाहे वो अलग-अलग वर्गों को अलग-अलग नेताओं के जरिए साधने की जो एक कवायद और सियासी मशक्कत है, या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्र सरकार की योजनाओं को आम जन तक पहुंचाकर उसका चुनावी लाभ लेने की कवायद हो। आपने देखा होगा आजकल सोशल मीडिया पर आप जाकर देखेंगे तो राजस्थान के लिए भी केंद्र की योजनाओं के योजनाओं को वीडियो के माध्यम से सोशल मीडिया के जरिए प्रचारित किया जा रहा है, ताकि इस चुनावी माहौल में जनता के मन तक गहराई से केंद्र की योजनाओं को गाड़ दिया जाए।
जनता के मन पे केंद्रीय योजनाओं की गहरी छाप छोड़ दी जाए, प्रधानमंत्री मोदी के कामकाज की ये छाप छोड़ दी जाए। तो हर एक दिशा में बीजेपी अपने सियासी जो प्यादे हैं वो चलती नजर आ रही है। लेकिन अब सवाल यही है कि कांग्रेस में और कौन कौन से ऐसे नेता हैं जो कांग्रेस का दामन छोड़कर बीजेपी में शामिल होने जा रहे हैं, और क्या ये भगदड़ एक तरफा होगी? क्योंकि देखिए बीजेपी भी कई सीटों पर फेरबदल के मूड में है, तो क्या भगदड़ राजस्थान में बीजेपी और कांग्रेस दोनों के पालों में नजर आएगी? बीजेपी में जिनका टिकट कटेगा क्या वो भी बगावती रुख अख्तियार करेंगे? ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। इन्हीं सवालों के साथ आज INSIDE STORY में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है और राजस्थान से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। TV9 Rajasthan, नमस्कार।